ये देखिए कितने बड़े बड़े हमारे गुलाब जामुन होंगे और ये देखिए चाशनी भी। तो एंजॉय करिए आप गुलाब जामुन। हेलो, नमस्कार, प्रणाम, हर हर Mahadev and welcome back to my channel damn delicious by Sandeep Pandey. तो मिठाइयों का दौर शुरू है भाई, फिर से एक मिठाई की रेसिपी लेके आया हूँ और रेसिपी क्या लेके आया हूँ आप सबका फेवरेट गुलाब जामुन। खोआ मावा नहीं मिलता है भाई त्योहारों में अच्छा आप घर पे बनाओ, मैं सूजी के गुलाब जामुन बनाऊंगा, बहुत ही इंस्टेंट बनते हैं, अच्छे बनते हैं, बहुत मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस त्योहारों के सीज़न में आप बना लो, बहुत अच्छे लगेंगे। ट्रिक्स आप फॉलो करना, बहुत ही आसानी से बन जाएंगे आपके। तो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। और क्या बोलूँ यार, बस इतना ही आज के लिए, इतना काफ़ी है, ज़्यादा बोलने का मन नहीं हो रहा है अभी फ़िलहाल।
एक कप मैंने सूजी ली हुई है, ये बारीक वाली सूजी है। आपके पास मोटी सूजी है तो आप उसे मिक्सर में चला के बारीक कर लें। और दो कप मैंने दूध लिया है, दूध मैंने फुल क्रीम दूध लिया हुआ है, ये उबला हुआ दूध नहीं है। आप चाहें तो उबला हुआ दूध भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप फुल फैट दूध लें तो ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे मैंने एक फ्राइंग पैन ले लिया है बड़ा सा, गहरा बर्तन, और इसमें एक टीस्पून मैंने घी डाला है। घी हल्की मेल्ट हो गई तो यहीं पे मैंने अपने दो कप जो दूध लिए थे उसे डाल दिया है मैंने, और इसे अच्छे से हमें फुल फ्लेम पे बॉईल करना है। एक बॉयल आने देंगे हम दूध में और चारों तरफ से इसे स्टेयर कर ले रहे हैं ताकि दूध हमारा चिपके नहीं। घी डाला है तो ऐसे भी नहीं चिपकेगा। हाफ टी स्पून मैंने फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर डाल दिया है। चार से पाँच इलायची, छोटी इलायची को ना मैंने कूट लिया था और उसका पाउडर बना लिया है। फिर से इसे स्टेयर कर देते हैं, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। दूध में बॉयल आ गया है तो अब यहीं पे हम सूजी अपनी धीरे धीरे ऐड करेंगे। एक साथ आप सूजी ऐड ना करें, धीरे धीरे ऐड करें और इसे मिलाते जाएं। और तब सूजी ना बहुत जल्दी ही दूध पूरा एब्जॉर्ब कर लेती है, आपको टाइम नहीं लगेगा, इसलिए इसको आप मिक्स करते जाएं और फिर और इकट्ठे ना डालें आप। देखिए ये मिक, मैं मिक्स करते जा रहा हूँ और यहीं पे मैंने पूरी सूजी डाल दी है। और इसे हम गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रहेगी यहाँ पे, इसे अच्छे से हम जल्दी जल्दी मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए सूजी ने हमारे दूध को पूरा एब्जॉर्ब कर लिया है। इसे आपको कॉन्टीन्यूस चलाते रहना है, एक भी गांठें ना रहें इसमें। थोड़ा सा दबा दबा के और आप स्पैचुला से इसे सॉफ्ट कर लीजिए। और यहाँ पे गैस की फ्लेम मैंने ऑफ कर दी है। एक से दो मिनट में सूजी आपकी फूल जाती है बहुत अच्छे से। और इसे कॉन्टीन्यूस चलाते रहें और इसे एक प्लेट में ना हम निकाल ले रहे हैं और थोड़ा ठंडा होने देंगे। ये अभी बहुत गर्म है और इसे ढक दे रहे हैं ताकि थोड़ी सी गर्माहट इसमें रहे। चलिए चलते हैं हम चाशनी बनाने के लिए। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है और सेम कप की मेज़रमेंट से मैंने दो कप चीनी लिया हुआ है। और यहीं पे हम दो कप पानी यूज़ करेंगे, यानी एक कप सूजी, दो कप दूध, दो कप चीनी चाहिए। ये मेज़रमेंट है आपका। चीनी को हमें ना बहुत ज़्यादा पकाना नहीं, बस चीनी हमारी थोड़ी गल जाए। मैंने मोटी चीनी ली, आप थोड़ी पतली चीनी लिए तो आपका टाइम थोड़ा बचेगा, सेव होगा। चीनी को आपको अच्छे से मेल्ट करना है। ये देखिए चीनी हमारी मेल्ट हो गई है। बस अब यहाँ पे ना हमें चीनी को बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं, ना ही चाशनी तार वार कोई बनाना है। इसे चार से पाँच मिनट तक हम और पकने दे रहे हैं चीनी को, उससे ज़्यादा आपको नहीं पकाना है इसे। ये देखिए चीनी को मैंने चार पाँच मिनट पका लिया है। हल्की चिपचिपी सी चीनी चाशनी आपकी होनी चाहिए, कोई तार वार की इसे यहाँ पे आपको ज़रूरत नहीं है, बहुत ही आसानी से बन जाती है। चार मिनट मैंने उबाला है। यहीं पे हाफ टी स्पून मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है फ्रेगनेंस के लिए। आपके पास केसर के धागे हो तो केसर के धागे डाल दें। मैं थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर डाल रहा हूँ क्योंकि केसर के धागे नहीं थे मेरे पास, ख़त्म हो गए थे। इसे एक मिनट तक और उबालना है और उससे ज़्यादा नहीं। बस गैस की यहाँ पे अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और चाशनी को ढककर हम साइड हटा देते हैं ताकि चाशनी हमारी ज़्यादा ठंडी ना हो जाए। बैटर भी हमारा थोड़ा ठंडा हो गया है, इसे चेक करते हैं, इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना। अब इसे हाथों से मसल मसल के, अभी भी हल्का गर्म है, हाथों से मसल मसल के बिल्कुल सॉफ्ट डो तैयार करना है। मैंने इसे ढक के इसलिए रखा था क्योंकि ठंडी होने पे ना सूजी पे पपड़ी जम जाती है। यहीं पे मैंने वन टीस्पून घी डाल दिया है। वन टीस्पून मैंने दूध में डाला था घी और वन टीस्पून यहाँ पे, और यहीं पे वन बाई फोर टी स्पून मैंने बेकिंग पाउडर लिया है। आप चाहे तो बेकिंग सोडा भी यूज़ कर सकते हैं, वो बिल्कुल चुटकी भर बेकिंग सोडा यूज़ करिए। अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे बेकिंग पाउडर और सोडा ना, तब आपके गुलाब जामुन तलते समय फट जाएंगे। और इससे बिल्कुल मसल मसल कर हमें बिल्कुल सॉफ्ट डो लगाना है। देखिए मैंने बिल्कुल सॉफ्ट डो लगा लिया है। एक छोटी सी लोई मैं इसमें से तोड़ूंगा और इसको दोनों हाथों के बीचों में मसल मसल कर बिल्कुल सॉफ्ट गोले बनाने हैं हमें। आप चाहें तो कोई भी शेप दे सकते हैं, सिलेंड्रिकल दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे राउंड शेप दिया है गुलाब जामुन को। आप जितने अच्छे से मसलोगे ना उतने ही अच्छे गुलाब जामुन आपके बनेंगे और क्रैक्स नहीं होने चाहिए। क्रैक्स होंगे तो आपके गुलाब जामुन तलते समय बिल्कुल फट जाएंगे। इसी तरीके से हम सारे गुलाब जामुन बना लेंगे। गुलाब जामुन मैंने एक बार जितने तलने थे उतने बनाए हैं और बाकी बचे हुए बैटर को मैंने ढक दिया है। चलिए अब हम फ्राई करने चलते हैं। तेल गरम होने मैंने रख दिया था, एक छोटा सा लोई मैंने डाला है और ये देखिए इसमें बबल्स आने लगे। तेल आपका मीडियम से थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, आपका तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत ठंडा होना चाहिए। मीडियम से थोड़ा तेज़ गर्म होना चाहिए। जैसे आप डालें ना गुलाब जामुन तो हल्के हल्के बबल्स आने हो, शुरू हो जाए। ये देखिए मैंने गुलाब जामुन डालना शुरू कर दिया, ये देखिए कितने अच्छे बबल्स आ रहे हैं। बस तेल आपका इतना ही गर्म होना चाहिए। धीरे धीरे करके मैं सारे गुलाब जामुन डाल दिया और डालने के बाद ना आपको तुरंत इसे टच नहीं करना है, कम से कम दो से ती, तीन मिनट तक आप इसे छोड़ दें, एक तरफ से हो जाए हल्के, तब आप हल्के हल्के हाथों से स्पैचुला या चम्मच की सहायता से इसे पलटें।
तुरंत ही आपको इसे टच नहीं करना, नहीं तो आपके गुलाब जामुन टूट जाएँगे। हल्के हाथों से इसे हम दूसरी तरफ से भी पलट दे रहे हैं ताकि गुलाब जामुन हमारे दोनों तरफ से सिक जाए। और गैस की फ्लेम यहाँ पे लो कर दीजिए। ये देखिए दोनों तरफ से मेरा गुलाब जामुन सिकने लगे हैं। लो फ्लेम पे ही आपको सेकना है ताकि बीच बीच में आप थोड़ा मीडियम फ्लेम कर सकते हैं, लेकिन हाई फ्लेम पे बिल्कुल नहीं, तब आपके गुलाब जामुन अच्छे से चारों तरफ से सिकेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ गया। इसी तरीके से चम्मच से हिला हिला के हम इसे चारों तरफ से अच्छा कलर आने तक सेक लेंगे। बहुत ही इजी है, आपके फटेंगे वटेंगे नहीं गुलाब जामुन अगर आप लो फ्लेम पे सेकेंगे। चारों तरफ से मैंने अच्छे से सेक लिया। ये देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है गुलाब जामुन का। बस इसका किनारे से तेल निथार लेंगे और इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में। और चाशनी अभी हमारी गुनगुनी है गुलाब जामुन, इस चाशनी को हम अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर ले रहे हैं और इसी में हम अपने गुलाब जामुन को डाल ले रहे हैं। चाशनी आपकी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए, याद रखिए, नहीं तो अगर चाशनी भी गर्म है गुलाब जामुन भी गर्म तो आपके गुलाब जामुन पिचके पिचके बनेंगे। बस इसे अच्छे से मिक्स कर दे रहे हैं और इसे हम ढक देंगे। और चलिए हम दूसरा लॉट भी सेक लेते हैं। यहाँ पे मैंने दूसरा लॉट भी सेक लिया है और इसे भी हम चाशनी में डाल दे रहे हैं और ऊपर ऊपर चाशनी मिक्स कर दे रहे हैं हम। देखिए अगर आपकी चाशनी ठंडी हो जाए ना तो हल्का गर्म कर लीजिए और इसे भी ढक कर हम दो घंटे तक रख दे रहे हैं। दो घंटे के बाद चेक करते हैं।
दो घंटे हो गए हैं, एक बार हम अपने गुलाब जामुन चेक कर ले रहे हैं। ये देखिए मैं सामने से आपको दिखा रहा हूँ कितने अच्छे से गुलाब जामुन हमारे फूल गए हैं। और एक पीस मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। ये देखिए मैं आपको कट करके दिखा रहा हूँ कितनी सॉफ्ट गुलाब जामुन बने हैं, पूरी अंदर तक चाशनी हमारी गई है, देख रहे हैं आप।